HELLO FRIENDS, कैसे हो आप सब। आज के इस वीडियो के अंदर मैं Excel में आप लोगों को बताने वाला हूं कि इस तरह का एम्प्लॉय कोड कैसे लिखा जाता है। ठीक है, तो सबसे पहले आप लोग लिखोगे यहाँ पे पी वाई टी एम, या आप यहाँ पे अपना कुछ भी स्टार्टिंग कोड लिख सकते हो। ठीक है, उसके बाद आपको लिखना है यहाँ पे वन थाउजेंड वन। ठीक है, ये पहला एम्प्लॉय कोड जनरेट हो गया। उसके बाद क्या करना है आपको, यहाँ पे क्लिक करना है और इसको ड्रैग करना है। देखो जैसे ही ड्रैग करोगे, जितना ड्रैग करोगे उतना ही वो ऑटोमेटिक आपका यहाँ पे जनरेट हो जाएगा। ठीक है, लेकिन मैं चाहता हूं कि यहाँ पर सिंगल क्लिक में जितना मैं चाहूं उतना हो जाए। उसके लिए क्या करना होगा, यहाँ पे लिखना होगा इक्वल टू, उसके बाद यहाँ पे लिखोगे इन्वर्टेड कोमा, उसके बाद लिखोगे पी वाई टी एम, ठीक है, उसके बाद इन्वर्टेड कोमा क्लोज, उसके बाद एंड का निशान, उसके बाद लिखोगे वन थाउजेंड, ठीक है, उसके बाद प्लस का निशान लगाओगे, उसके बाद यहाँ पे लिखोगे एस ई क्यू सीक्वेंस, ठीक है, उसके बाद जितना आपको जनरेट करना है उतना यहाँ पे वैल्यू लिख देना है। जैसा कि मैं चाहता हूँ कि पचास एम्प्लॉय कोड जनरेट हो जाए, जैसा कि मैंने लिखा है यहाँ पे पचास, ठीक है, और इसको मैं ब्रैकेट को क्लोज कर दूंगा, देन एंटर मारूंगा, और जैसे ही एंटर मारूंगा देखो ऑटोमेटिकली पचास तक पूरा एम्प्लॉय कोड जनरेट हो चुका है। ठीक है, इसमें एक और फॉर्मूला लगा सकते हैं हम लोग। मैं चाहता हूं कि जैसे ही मैं यहाँ पे कोई नाम लिखूं, ठीक है, जैसे मैंने लिखा है यहाँ पे अमित, तो अमित लिखूंगा तो ही यहाँ पे जनरेट हो जाए, अदरवाइज जनरेट ना हो। ठीक है, लिखूंगा यहाँ पे कनक, तो यहाँ पे जनरेट हो जाना चाहिए ऑटोमेटिक, और बाकी उसके बाद नीचे ब्लैंक हो जाना चाहिए। ठीक है, उसके लिए क्या करना होगा, मैंने यहाँ पे फॉर्मूला डिलीट कर दिया। उसके बाद फिर से यहाँ पे लिखा मैंने इक्वल टू, उसके बाद यहाँ पे लिखा मैंने इन्वर्टेड कोमा, उसके बाद लिखा पी वाई टी एम, ठीक है, उसके बाद इन्वर्टेड कोमा क्लोज, एंड का निशान, उसके बाद लिखा मैंने वन थाउजेंड, ठीक है, फिर प्लस का निशान, उसके बाद लिखा यहाँ पे एस ई क्यू, ठीक है, सीक्वेंस लिखा। उसके बाद आपसे पूछा जाएगा रो, इस बार रो को डायनेमिक करेंगे, मतलब कि जब भी यहाँ पे कुछ लिखा जाए तभी वो आए यहाँ पे। ठीक है, तो उसके लिए लिखेंगे हम लोग यहाँ पे काउंटा, ठीक है, और उसके बाद इसको पूरा रो को सिलेक्ट करवा लेंगे और ब्रैकेट को क्लोज कर देंगे। ठीक है, और दोबारा से ब्रैकेट को क्लोज करेंगे, देन एंटर मारेंगे। तो देखो अभी कितना आ गया, one two three, one two three क्यों आया, क्योंकि देखो इसमें ये भी काउंट हो रहा है। तो इसके लिए क्या करना होगा, यहाँ पे फॉर्मूले को यहाँ पे रीनेम करोगे और जहाँ पे आपने बी बी सिलेक्ट करा है, ठीक है, और उसका ब्रैकेट को क्लोज किया है, यहाँ पे माइनस वन कर दो बस। ठीक है, और जैसे एंटर मारोगे देखो ऑटोमेटिकली आ जाएगा। आपने जैसे यहाँ पे कोई नाम लिखा राहुल या कोई भी नाम लिख दिया तो ऑटोमेटिक देखो उसका एम्प्लॉय कोड जनरेट होना शुरू हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके बताएं और अपने दोस्तों के साथ जरूर से जरूर शेयर करें। ये एक dynamic auto generate employee code है। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।